Hello everyone, welcome to our new video with exercise 6.2। और हमारा क्वेश्चन क्या दे रखा है, factorise each of the following. हमें कुछ एल्जेब्रिक एक्सप्रेशंस दे रखे हैं और उनका factorisation करना है। तो ए पार्ट में हमारे पास क्या दे रखा है, A B minus C B plus में A D minus C D, और इसका हमें क्या करना है, factorisation. अब की बार factorisation करने के लिए अगर आप अपनी चारों ही टर्म्स को देखो तो चारों टर्म्स में A B minus C B plus A D minus C D, इनमें से कोई भी एक टर्म सभी में से कॉमन निकल के नहीं आ रही है। तो हमें क्या करना है, factorisation करने के लिए कॉमन फैक्टर निकालना पड़ेगा। उसके लिए हमको हमें क्या करना है, दो दो टर्म्स के पेयर बनाने हैं। तो सबसे पहले हम फर्स्ट टर्म देखते हैं, A B minus C B plus में A D minus C D, ये ऑलरेडी ग्रुप्ड है तो सिर्फ हमें इसमें से क्या करना है, कॉमन निकालना है। अब अगर हम फर्स्ट हमारे दो टर्म्स को देखें तो दोनों टर्म्स में से आपको नज़र आ रहा होगा कि क्या कॉमन आ रहा है, दोनों के पास क्या है, हमारे पास बी है, तो it means in दोनों टर्म्स में से हमारे पास बी कॉमन आ जाएगा। ब्रैकेट लगाएंगे, ए बी को बी से डिवाइड करेंगे, हमारे पास बचेगा ए, क्योंकि बी से बी कैंसिल हो जाएगा, माइनस का साइन कंटिन्यू रहेगा। सी बी में से भी बी आपने बाहर निकाल दिया तो ओनली सी बचता है आपके पास, प्लस अब सेकंड टर्म को हमारे पास सेकंड टर्म सेकंड पेयर हमारा क्या है, A D minus C D. यहाँ पे आप देखोगे दोनों टर्म्स में से तो आपको क्या कॉमन नजर आ रहा है,
इसमें नज़र आ रहा है आपको डी, और डी को हम ब्रैकेट से बाहर ले लेंगे।
अब ए डी में से डी तो बाहर आ चुका है तो क्या बचा, ओनली ए माइनस, क्योंकि प्लस माइनस क्या होगा हमारे पास, माइनस। सी डी में से भी डी बाहर आ गया, ओनली क्या बचा आपके पास, सी। अब आप यहाँ से भी देख सकते हो कि आपके फैक्टर ठीक है या नहीं, मतलब अगर आपकी ये दोनों ब्रैकेट्स इक्वल आती हैं, दोनों सेम आती है, it means आपके फैक्टर सही बने हैं। तो जब दो ब्रैकेट है इनको हम एक बार लिखेंगे ए माइनस सी, और जो ब्रैकेट के बाहर जो कॉमन चीज कॉमन निकाला था आपने उसको रीअरेंज करके लिख दोगे। तो नेक्स्ट आपका क्या आएगा, बी प्लस डी। तो ये क्या हो गए आपके पास, इसके फैक्टर्स बन गए आ गए हैं। बी पार्ट में हमारे पास क्या दे रखा है, टर्म गिवन है six x y minus y square plus twelve x z minus two y z. इसमें भी हम हमें क्या करना है, सेम वही चीज़ अप्लाई करनी है, क्योंकि अगर हम यहाँ पे देखें तो चारों टर्म्स में से कोई भी कॉमन फैक्टर निकल के नहीं आ रहा। तो मैं यहाँ पे पेयरिंग ऑलरेडी इस क्वेश्चन में भी पेयरिंग की हुई है, क्योंकि देखो फर्स्ट दो टर्म्स को आप देखते हो सिक्स एक्स वाई और वाई स्क्वायर, तो दोनों में से कॉमन चीज़ क्या है आपके पास, दोनों ही टर्म्स में आपके पास वाई है। ऐसे ही अगर हम सेकंड पेयर को देखें, सेकंड पेयर में हमने दो टर्म्स लिए है ट्वेल्व एक्स जेड और माइनस टू वाई जेड। यहाँ पे भी अगर आप देखोगे तो दोनों ही टर्म्स में एक तो देखो आपके पास टू कॉमन आ रहा है, ट्वेल्व और टू में से टू कॉमन निकल के आ जाएगा। दूसरी चीज़ आपके पास क्या है, दोनों ही टर्म्स में आपके पास जेड है, तो हम हमें ये वाला पेयरिंग किया हुआ है। अब हम कॉमन निकालना स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट पेयर में से six x y minus y square में से आपके पास क्या कॉमन निकल के आएगा, वाई। तो अंदर आपके पास क्या बच गया, सिक्स एक्स, क्योंकि वाई बाहर आ चुका है, माइनस का साइन, वाई स्क्वायर में से वाई बाहर आ गया तो ओनली वाई बचा है आपके पास, प्लस अब ट्वेल्व और टू में से कौन सा छोटा नंबर है, टू है, तो टू बाहर आएगा, प्लस में जेड भी दोनों ही टर्म्स में है तो जेड बाहर आ जाएगा। अब टू सिक्स जा ट्वेल्व होता है तो सिक्स आ जाएगा, क्योंकि ट्वेल्व को टू से डिवाइड करेंगे सिक्स आएगा। जेड हमारे पास ऑलरेडी बाहर हमने कॉमन ले लिया, तो अब हमारे पास क्या बचा एक्स, तो सिक्स एक्स प्लस माइनस क्या होगा माइनस टू बाहर आ चुका है, जेड बाहर आ चुका है, तो सिर्फ हमारे पास नेक्स्ट टर्म में क्या बचा है वाई। मैंने फर्स्ट पार्ट में भी आपको बताया था कि आपको ये पता होगा कि अगर आपकी दोनों की दोनों ब्रैकेट सेम आती हैं तो it means आपके फैक्टर सही बने हैं। तो जो दोनों ब्रैकेट जो आपके सेम आई हैं उनको क्या करोगे आप एक टाइम लिख दोगे, यानी फर्स्ट फैक्टर आ गया आपका सिक्स एक्स माइनस वाई, और सेकंड फैक्टर के लिए आपको क्या करना है, जो आपने कॉमन निकाला उसको अरेंज करके लिखोगे, यानी आप क्या लिखोगे वाई प्लस में टू जेड। तो this will be your factor of the given expression. अब हमारा सी पार्ट करते हैं। सी पार्ट में हमें क्या एक्सप्रेशन गिवन है, B square minus A B multiply one minus A minus A cube. Factorisation करने से पहले हम थोड़ा सा अपनी इस इक्वेशन को सिंप्लीफाई करते हैं। B square minus A B को क्या करेंगे हम वन से मल्टीप्लाई करेंगे सबसे पहले, तो हमारे पास क्या आएगा माइनस का ए बी आएगा। अब आपको नज़र आ रहा होगा माइनस ए बी और माइनस ए के बीच में आ, क्या दोनों माइनस के हैं, तो मल्टीप्लाई के मल्टीप्लाई करते हैं हम, तब माइनस माइनस क्या हो जाता है आपके पास प्लस। अब जब आप ए बी को जब ए से मल्टीप्लाई करोगे तो आपके पास क्या आएगा ए स्क्वायर बी माइनस में ए क्यूब। अब यहाँ पे अगर हम देखें तो हमारे पास पेयरिंग ऑलरेडी हो रखी है। फर्स्ट दो टर्म्स के को चेक करते हैं। यहाँ पे क्या है आपके पास, इसमें भी आपके पास बी है, बी स्क्वायर है और यहाँ पे भी बी है। It means यहाँ से आपके पास बी बाहर निकल के आ जाएगा। नेक्स्ट पेयर को अगर हम चेक करें तो नेक्स्ट पेयर में हमारे पास क्या कॉमन आ रहा है, ए स्क्वायर, क्योंकि ये फर्स्ट टर्म में ए स्क्वायर है सेकंड में ए क्यूब है, तो ए स्क्वायर बाहर आ जाएगा। अब हम अपना फैक्टर कॉमन निकालते हैं। फर्स्ट टर्म में से आपके पास बी कॉमन आ गया तो बी स्क्वायर में से बी जाएगा, आपके पास बी बचेगा, माइनस का sign as it is, A B में से बी बाहर आ चुका है, ए बचेगा आपके पास, प्लस का साइन। अब नेक्स्ट टर्म नेक्स्ट पेयर में से आप क्या बाहर निकालेंगे, ए स्क्वायर। ए स्क्वायर निकालने के बाद ए ए स्क्वायर बी में से ए स्क्वायर तो बाहर आ चुका है, क्या बचा है बी माइनस ए क्यूब में से ए स्क्वायर बाहर निकालोगे तो आपके पास क्या बचेगा ए। मैंने पहले भी बताया था आपको कि अगर हमारी दोनों कॉमन निकालने के बाद दोनों ब्रैकेट्स अगर हमारे पास सेम आती है इट मीन्स हमारा factorisation बिल्कुल करेक्ट है। तो इसको हम एक बार लिखेंगे यानी बी माइनस ए, और नेक्स्ट में हम मल्टीप्लिकेशन मीन्स मल्टीप्लाई इसको किससे करेंगे, जो हमारे पास कॉमन फैक्टर्स आए थे उसको अरेंज करेंगे बी प्लस ए स्क्वायर से। तो ये हो गया हमारे पास required factorisation for the expression. D part करते हैं। डी पार्ट में हमारे पास है A square minus A multiply x plus two Y plus में टू एक्स वाई। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, अपने एक्सप्रेशन को थोड़ा सा सिंप्लीफाई करेंगे हम। A square as it is आएगा हमारे पास। अब माइनस, अब हमें क्या करना है, ए को पहले एक्स से मल्टीप्लाई कराना है। ए को एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे हमारे पास आएगा ए एक्स। अब माइनस प्लस क्या हो जाएगा हमारे पास माइनस अब हमें क्या करना है, ए को किससे मल्टीप्लाई कराना है, टू वाई से, और जब ए को टू वाई से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आएगा टू ए वाई और प्लस में two x y as it is. अब हमें क्या करना है, क्योंकि चारों टर्म्स में से कोई भी एक कॉमन फैक्टर नहीं निकल के आ सकता, तो हम क्या करेंगे, अपने दो दो टर्म्स के पेयर बनाएंगे। तो मैंने फर्स्ट टू टर्म्स का पेयर बनाया है और सेकंड टू टर्म्स का पेयर बनाया है। अब फर्स्ट टू टर्म्स में देखिए तो हमारे पास क्या निकल के आ रहा है, ए स्क्वायर और माइनस ए एक्स में से क्या कॉमन आ जाएगा, दोनों में से ए। सेकंड पेयर में से एक तो टू आएगा क्योंकि दोनों टर्म्स के पास टू है, और एक हमारे पास वाई निकल के आएगा क्योंकि दोनों ही टर्म्स के पास वाई है। तो अब हम नेक्स्ट स्टेप में करते हैं। फर्स्ट पेयर में से मैंने ए को कॉमन निकाला तो यहाँ पे क्या बच गया, ए स्क्वायर में से ए जाएगा तो ए बचेगा, माइनस का sign as it is, A x में से ए बाहर आ चुका है तो सिर्फ क्या बचा वहाँ पे हमारे पास, ए एक्स, सॉरी एक्स बचा। अब नेक्स्ट टर्म में हम क्या करेंगे, माइनस टू दोनों में कॉमन है और वाई बाहर निकाल देंगे। अब अंदर हमारे पास क्या बचेगा, टर्म्स फर्स्ट, फर्स्ट टर्म में देखें तो टू ए वाई है, टू और वाई बाहर आ चुका है तो सिंपल हमारे पास ए बचेगा, प्लस माइनस क्या होगा, माइनस। अब नेक्स्ट टर्म थी two x y, two y बाहर आ चुका है, क्या बचा है, एक्स। अब अगर आप यहाँ पे देखो तो दोनों ब्रैकेट्स आपकी सेम आई है, it means हमारा factorisation बिल्कुल करेक्ट है। अब ब्रैकेट को हम एक बार लिखते हैं, यानी a minus x one time आएगा, और सेकंड मल्टीप्लिकेशन में हम कौन सी टर्म लिखेंगे जो हमने कॉमन निकाली, यानी ए माइनस टू वाई। तो इस, इस एक्सप्रेशन का हमारे पास factorisation होने के बाद फैक्टर्स क्या निकल के आए, ए माइनस एक्स और ए माइनस टू वाई। अब ई पार्ट करते हैं। ई पार्ट में हमें क्या दे रखा है, x cube minus two x square y plus में three x y square minus six y cube. अब अगर यहाँ पे देखें तो एक कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं आएगा, तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, पेयरिंग करते हैं। फर्स्ट टू टर्म्स की पेयरिंग की है और लास्ट टू टर्म्स की पेयरिंग की है। फर्स्ट टू टर्म्स में अगर हम कॉमन देखें तो देखो फर्स्ट टर्म में हमारे पास एक्स क्यूब है तो सेकंड टर्म में एक्स स्क्वायर है, यानी दोनों टर्म्स में से हमारे पास क्या कॉमन आ जाएगा, एक्स स्क्वायर। सेकंड पेयर में हमारे पास दो टर्म्स है, three x y square minus six y cube. अब यहाँ पे अगर हम देखें तो सिक्स और थ्री और सिक्स में से थ्री कॉमन आ जाएगा और वाई स्क्वायर और वाई क्यूब में से वाई क्यूब बाहर, वाई स्क्वायर बाहर आ जाएगा, कॉमन आ जाएगा। तो हम स्टेप को फॉलो करते हैं। फर्स्ट पेयर में से मैंने बताया था एक्स स्क्वायर हमारे पास कॉमन आ रहा है क्योंकि एक्स क्यूब और एक्स स्क्वायर में से छोटी टर्म एक्स स्क्वायर है जिसको हमने कॉमन निकाल लिया है। एक्स क्यूब में से एक्स स्क्वायर जाएगा, हमारे पास एक्स बचेगा, माइनस का साइन आएगा, टू और एक्स स्क्वायर हमारे पास बाहर आ चुका है तो वाई बचेगा, टू वाई बचेगा, प्लस थ्री और एक्स में से कॉमन निकालेंगे तो थ्री बाहर आएगा हमारे पास थ्री, और एक्स जो एल्जेब्रिक टर्म बची है एक्स वाई स्क्वायर और वाई क्यूब, तो दोनों में से वाई वाई कॉमन आ रहा है। अब वाई स्क्वायर और वाई क्यूब में से हमारे पास क्या कॉमन आएगा, वाई स्क्वायर, तो यहाँ पे हमारे पास क्या बचेगा, थ्री हमारा बाहर आ चुका है, वाई स्क्वायर बाहर आ चुका है, तो सिर्फ ओनली एक्स बचा है। प्लस माइनस क्या होगा, माइनस थ्री टू जा सिक्स होता है तो टू, और वाई क्यूब में से वाई स्क्वायर बाहर आ गया तो वाई। अब यहाँ पे भी अगर आप देखोगे तो आपकी दोनों ब्रैकेट्स सेम आई हैं, यानी एक्स माइनस दोनों ब्रैकेट्स क्या है, एक्स माइनस टू वाई और x minus two y same आई है, इट मीन्स हमारा factorisation बिल्कुल करेक्ट है। अब इस ब्रैकेट को हम वन टाइम्स लिखेंगे, यानी एक्स माइनस टू वाई, और सेकंड बार मल्टीप्लाई में दूसरा फैक्टर हमारे पास क्या आएगा, जो हमारे पास कॉमन था, यानी एक्स स्क्वायर प्लस में थ्री वाई स्क्वायर। तो इस एक्सप्रेशन के हमारे पास क्या फैक्टर्स आए हैं, एक्स माइनस टू वाई और एक्स स्क्वायर प्लस में थ्री वाई स्क्वायर।